नमस्कार दोस्तों, आप सभी आशा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का हमारे आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल में स्वागत है। हमें जो खबर लेकर आए हैं आशा आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण एक बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। तो आइए इसको पूरे विस्तार से देखते हैं। हम आपको बता दें कि एक खबर जो दिखाने जा रहे हैं आंगनबाड़ी केंद्रों को बंद करने के संबंध में जो है कि खबर निकल कर आ रही है। तो आइए इसको पूरे विस्तार से देखते हैं जी, इसमें क्या किया जाएगा, बंद करके इसके जगह पे क्या लाया जाएगा, इसकी पूरी प्रक्रिया क्या है, उसको पूरे विस्तार से हम देखेंगे। उससे पहले आप हमारे वीडियो को अगर लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमारे साथ जुड़ जाइए। जैसा कि आपको स्क्रीन पे हेडलाइन दिख रहा होगा कि प्रदेश में बंद होंगे 4000 आंगनबाड़ी केंद्र, प्ले स्कूल में कन्वर्ट की तैयारी पूरी। तो इस तरह से बताया जा रहा है कि प्रदेश में 4000 आंगनबाड़ी केंद्र बंद होंगे और प्ले स्कूल में कन्वर्ट करने की तैयारी पूरी कर ली गई है। अब इसको ट्रेनिंग के लिए जो है कि व्यवस्था कर दी गई है। तो आइए इसको पूरे विस्तार से देखते हैं। जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि जिले में 60 आंगनबाड़ी केंद्र होंगे प्ले स्कूल में तब्दील, सर्कल स्तर पर होगी परीक्षण, सुपरवाइजर को बनाया गया मास्टर ट्रेनिंग। तो सर्कल स्तर पर इसकी परीक्षण की जाएगी और सुपरवाइजर को मास्टर ट्रेनर बनाया गया है। सुपरवाइजर जो है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को ट्रेनिंग करेंगी और जो है कि परीक्षण करेंगी। तो इसके संबंध में जो है कि खबर निकल कर आ रहा है जो कि ब्लॉक वाइज जो है प्ले स्कूल में जो है कि तब्दील किया जाएगा। यही आपको जो खबर दिखा रहा होगा कि यमुनानगर जिला से एक खबर निकल कर आ रही है जिसमें 7 ब्लॉक को इसमें रखा गया है, जिसमें आपको दिख रहा होगा कि पहले ब्लॉक में 7 आंगनबाड़ी केंद्र हैं, दूसरे में 11 और तीसरे में 10, ऐसे करके जो है कि 7 ब्लॉक को जो है कि रखा गया है यमुनानगर जिला से। तो इसको पूरे विस्तार से देखते हैं। जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि प्रदेश में अप्रैल से 4000 आंगनबाड़ी केंद्र बंद हो जाएंगे, इनको प्ले स्कूल में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। सरकार के आदेशों पर महिला एवं बाल विकास विभाग की ओर से इसको लेकर तैयारी पूरी कर ली गई है। यमुनानगर जिले में 60 आंगनबाड़ी केंद्र प्ले स्कूल में तब्दील हो जाएंगे, लेकिन ट्रेनिंग सभी होगी। सर्कल स्तर पर होने वाली 10 दिवसीय ट्रेनिंग को लेकर शेड्यूल भी विभाग जारी कर दिया है। तो हम आपको बता दें कि ये जो ट्रेनिंग होगी ये 10 दिनों की जो है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को ट्रेनिंग दी जाएगी और कराई जाएगी। ये नीचे बताया जा रहा है कि इसके तहत आंगनबाड़ी वर्करों को ट्रेनिंग देने के लिए सुपरवाइजर मास्टर ट्रेनर बनाया गया है। सोमवार 17 जनवरी से ट्रेनिंग शुरू हो जाएगा, यानी 17 जनवरी से ट्रेनिंग शुरू हो गया है। CDPO संतोष नयन ने कहा कि सरकार के दिशा निर्देश अनुसार सोमवार से ट्रेनिंग शुरू हो गई है। ट्रेनिंग के दौरान आंगनबाड़ी वर्करों को प्ले स्कूल को बेहतर क्रियान्वयन के लिए टिप्स दिया जाएगा। इसमें पहले सुपरवाइजरों को ट्रेनिंग डाइट दी दी गई थी। वर्करों को उनके सेंटरों पर ही ट्रेनिंग दी जाती है। तो इस तरह से जो है कि खबर निकल कर आ रही है, जो आंगनबाड़ी बहनों को 10 दिवसीय ट्रेनिंग दिया जाएगा प्ले स्कूल में जो है कि आंगनबाड़ी केंद्रों को तब्दील करने के संबंध में जो है कि खबर निकल कर आ रही है। तो इस तरह से अब जो है कि आंगनबाड़ी केंद्र जो है कि 4000 आंगनबाड़ी केंद्रों को बंद कर दिया जाएगा, जिसको तब्दील कर दिया जाएगा प्ले स्कूल में। तो ये खबर निकल कर आ रही है। यहीं पे आपको दिख रहा होगा कि यहाँ है प्लेइंग सर्कल स्तर पर सभी आंगनबाड़ी वर्करों के लिए ट्रेनिंग शुरू हो रही है। परीक्षण स्कूल बिल्डिंग में दिया जाएगा। अगर स्थान बदलना हो तो CDPO block education office से बातचीत करके बदल सकती हैं। महिला एवं बाल विकास विभाग को सरकार के आदेश दिए गए हैं कि स्कूल पीरियड में सभी आंगनबाड़ी वर्कर और हेल्पर भाग लें, सुनिश्चित करें। तो इस तरह से ये खबर निकल कर आ रही थी, जो आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। प्रदेश में 4000 आंगनबाड़ी केंद्र बंद होंगे और प्ले स्कूल में इसको कन्वर्ट करने की तैयारी पूरी कर ली गई है और इसको अप्रैल माह से जो है कि तब्दील कर दिया जाएगा और आंगनबाड़ी केंद्र को बंद कर दिया जाएगा, जो कि ये खबर निकल कर आ रही थी। हम आपको पूरे विस्तार से दिए हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस तरह के खबरों के साथ अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।